आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली 6.2 के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। हमारा पहला प्रश्न है, दिए गए अबेकस की सहायता से दशमलव बनाकर सारणी को पूरा कीजिए। तो आइए इसमें चार प्रश्न है, एक एक प्रश्न को लेते हैं। प्रश्न संख्या ए वन का ए। तो यहाँ इकाई कितना है? इकाई नहीं है, शून्य है। चलिए शून्य लिखते हैं। दशांश कितने हैं? दशांश हैं यहाँ कितने हैं गिनिए, एक दो तीन, यहाँ तीन दशांश है और ये शतांश नहीं है यानी शून्य। तो संख्या क्या हो गई हमारी? शून्य दशमलव तीन। अब बी नंबर देखते हैं। तो बी नंबर ये पूरा एक है, ये कितना है? ये एक है, तो हमारा इकाई हो गया एक। अब यहां आते हैं, दशांश है, यानी एक का ये दसवां हिस्सा है। दशांश किसे कहते हैं? ये पूरे एक का दसवां हिस्सा है। आ, आप देखिए पूरा एक है और इसे दस भागों में बांटा गया है, तो ये दशांश हो गया। तो यहाँ दशांश हो गया एक दो तीन चार पाँच, तो ये दशांश हो गया पाँच, और शतांश नहीं है तो ये शून्य। तो यहाँ हो जाएगा ये संख्या हमारा एक दशमलव पाँच। अब इसी तरह से हम सी देख रहे हैं, यहाँ इकाई नहीं है, यहाँ दशांश है, कितने हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। तो यहाँ पर इकाई तो शून्य है और दशांश है नौ। अब शतांश है यहाँ कितने? एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये छः शतांश हो गए। तो ये हो गए हमारे शून्य दशमलव नौ छः। अब है डी नंबर। तो डी नंबर में देखिए ये इकाई एक है, ये ये एक हो गया, दशांश नहीं है तो ये शून्य हो गया। आ, यहाँ शतांश है कितने? एक दो तीन चार पाँच छः, ये हो गया छः। तो ये हमारा हो गया एक दशमलव शून्य छः। एक बार फिर से मैं दोहरा रहा हूं, ये पूरा इकाई होता है और इसका जो दसवां हिस्सा है, ये जो हमारा वर्ग है, इस वर्ग का ये दसवां हिस्सा हो गया, ये एक, ये देख रहे हैं ये दसवां हिस्सा हो गया। जब हम इसका एक एक ब्लॉक लेते हैं तो वो शतांश हो जाएगा। जैसे यहाँ पर है, देखिए यहाँ पर ये शतांश है, ये पूरा 100 में बटा हुआ है, ये एक को 100 में बांटे हैं और उसका ये एक है, एक भाग है, तो ये शतांश हो गया, सौवां हिस्सा हो गया। शतांश यानी सौवां हिस्सा, दशांश यानी दसवां हिस्सा। प्रश्न संख्या दो, निम्नांकित स्थानीय मान सारणी को देखकर दशमलव रूप में लिखिए। ये सारणी बना हुआ है, स्थानीय मान सारणी, तो ये कौन सी संख्या है ये हमें बताना है, इस संख्या को लिखना है इस सारणी के अनुसार। तो हम लोग देखते हैं एक एक करके। पहला नंबर, यहाँ सैकड़ा में दो है, दहाई में तीन है, इकाई में शून्य है, दशांश चार है और शतांश सात है। तो आइए इस संख्या को लिखते हैं। तो हमारा सैकड़ा में दो है, ये हमने लिखा सैकड़ा में दो, दहाई में तीन है, ये तीन दहाई है, और इकाई में शून्य है, और इसके बाद दशमलव है, तो दशांश में क्या है, चार है, और शतांश में सात। तो ये हमारी संख्या आ गई। अब दूसरा नंबर देखते हैं, यहाँ सैकड़ा में छः है, तो सैकड़ा में छः, दहाई में आठ और इकाई में नौ, इसके बाद ये दशमलव, दशांश में क्या है, शून्य, ये शून्य, और शतांश में तीन। तीसरा नंबर है सैकड़े में पाँच है, दहाई में शून्य है, इकाई में तीन है, और उसके बाद दशमलव, दशांश में चार है और शतांश में शून्य है। तो ये हमने जो स्थानीय मान सारणी था उसके अनुसार ये संख्याएं आ गई हैं। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित दशमलव संख्याओं को स्थानीय मान सारणी बनाकर लिखिए। तो ये हमने एक सारणी बनाया है, इसमें पहला है संख्या, उसके बाद दहाई, इकाई, दशांश, शतांश। ये हमने सारणी बनाया है, स्थानीय मान सारणी। अब हम एक एक संख्या को लेते हैं। ए नंबर में है शून्य दशमलव शून्य सात, तो यहाँ दहाई में क्या है, शून्य, कुछ नहीं है, शून्य है। इकाई में भी शून्य है, दशांश में क्या है, ये भी शून्य है, और शतांश में सात।
अब बी नंबर देख रहे हैं, यहाँ भी दहाई और इकाई में शून्य है, आ, ये दहाई में शून्य, इकाई में शून्य, और दशांश है एक, शतांश है दो। सी नंबर में देख रहे हैं दहाई में तो यहाँ शून्य है, दहाई में कुछ भी नहीं यानी शून्य है, लेकिन इकाई में है एक, दशांश दो और शतांश शून्य। डी नंबर में देख रहे हैं कि हमारा दहाई में आठ और इकाई में तीन है, तो दहाई में हम लिखते हैं आठ और इकाई में तीन। अब दशांश देखते हैं, यहाँ शून्य है, ये शून्य और शतांश में नौ। तो ये जो दशमलव संख्याएं थी उसे हमने स्थानीय मान सारणी में सजाकर लिख दिया है। इसी तरह से आपके, आपको अगर प्रश्न में और भी संख्याएं मिले तो इसी तरह से सारणी बनाकर आपको लिखनी है। प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित में से प्रत्येक को दशमलव रूप में लिखिए। पहला ए है पाँच जोड़ दो बटा दस जोड़ सात बटा सौ, इसे दशमलव में लिखना है। तो ये हमारा पाँच है पूर्ण संख्या, इसके बाद ये प्लस हो गया दो बटे दस, तो इसे दशमलव में हम क्या लिखेंगे, शून्य दशमलव दो। अब सात बटा एक सौ यानी सात शतांश, तो इसे हम लिखेंगे शून्य दशमलव शून्य सात, और ये हमारा हो गया पाँच दशमलव दो दो सात, ये हो गया। आ, बी नंबर देखते हैं, तो यहाँ पूर्ण संख्या हमारा है चौदह, तो ये तो हमने लिखा चौदह, और ये प्लस ये आठ दशांश है यानी शून्य दशमलव आठ, और ये है पाँच शतांश यानी शून्य दशमलव शून्य पाँच, तो ये हमारा हो गया चौदह दशमलव आठ पाँच। सी नंबर है उसी तरह से ये बत्तीस और जोड़ ये नौ शतांश है, है ना, तो ये हो गया शून्य दशमलव शून्य नौ, तो ये हमारा हो जाएगा बत्तीस दशमलव शून्य नौ। अब हम देख रहे हैं पांचवा नंबर प्रश्न, निम्नलिखित दशमलव संख्याओं को शब्दों में लिखिए। ए नंबर है शून्य दशमलव शून्य चार, अर्थात इसे हम कैसे लिखेंगे, शून्य दशमलव शून्य चार। बी नंबर है एक दशमलव, उसके बाद ये शून्य है, शून्य लिखेंगे इसे, शून्य सात। ये है तीन दशमलव दो चार, तीन दशमलव दो चार। ये है इकतालीस दशमलव दो एक। एक चीज अभी आप सभी गौर करेंगे कि जो पूर्ण संख्या है ये तो हम पढ़ लेते हैं, इकतालीस दशमलव के बाद जो आता है तो इसे हम इक्कीस नहीं पढ़ेंगे, दो एक पढ़ेंगे, है ना। यहाँ आपने देखा था तीन दशमलव हमने चौबीस नहीं पढ़ा, इसे पढ़ा तीन दशमलव दो चार। तो दशमलव संख्याओं को पढ़ने का यही तरीका है। तो इसे लिखते हैं इकतालीस, इकतालीस दशमलव दो एक और ये है दो सौ चालीस दशमलव सात, दो सौ चालीस दशमलव सात। प्रश्न संख्या छः, निम्नलिखित संख्याएँ संख्या रेखा के किन दो बिंदुओं के बीच में स्थित हैं? यहाँ पाँच प्रश्न हैं, मैं इसे बता दे रहा हूँ, आप स्वयं लिखेंगे। ए नंबर गौर से सुनेंगे, ए नंबर शून्य दशमलव एक दो, ये शून्य और एक के बीच स्थित है। फिर से बोल रहा हूँ, ये शून्य और एक के बीच स्थित है। बी नंबर दो दशमलव सात, ये दो और तीन के बीच स्थित है। सी नंबर शून्य दशमलव शून्य तीन, ये शून्य और एक के बीच स्थित है।
डी नंबर एक दशमलव चार, ये एक और दो के बीच स्थित है। ई नंबर शून्य दशमलव पाँच शून्य, ये संख्या शून्य और एक के बीच स्थित है। आशा है आपने लिख लिया होगा। अब प्रश्न संख्या सात, न्यूनतम भिन्न के रूप में लिखिए। ये संख्याएँ दशमलव संख्याएँ हैं, दशमलव में दी हुई हैं, इसे हमें भिन्न के रूप में लिखना है और वह भी न्यूनतम भिन्न के रूप में। तो आइए एक एक करके इसे हल करते हैं। ये है शून्य दशमलव दो पाँच, तो इसे भिन्न के रूप में कैसे लिखेंगे? पच्चीस बटा एक पर दो शून्य। तो हमने दो शून्य क्यों लगाए? दशमलव के बाद जितने अंक होते हैं एक के बाद उतने शून्य देते हैं। अब इसे अगर हम काटेंगे, न्यूनतम रूप में लाएँगे, तो ये 25 से एक बार में कटेगा और ये 25 से चार बार में, यानी एक बटा चार। अब ये है ठीक इसी तरह से ये हो जाएगा सड़सठ बटा एक के ऊपर एक के बाद दो शून्य, यानी एक सौ। तो ये सड़सठ बटा एक सौ, इसे और हम न्यूनतम रूप में आ, सरल नहीं कर सकते हैं, तो यही न्यूनतम रूप होगा। अब ये है 125 बटा एक पर कितने शून्य देंगे? देखिए दशमलव के बाद अंक गिनते हैं, एक दो तीन, यानी तीन शून्य देंगे, एक दो तीन। और 125 से अगर हम 1000 को भाग देंगे तो ये आठ बार जाएगा, अर्थात ये हो जाएगा एक बटा आठ। यही न्यूनतम रूप इसका है। यहाँ है चार दशमलव दो यानी बयालीस बटा दस। तो अंश और हर दोनों को हम दो से काटेंगे तो ये हो जाएगा इक्कीस और ये होगा पाँच। अब इसी तरह से ई नंबर ले रहे हैं तो ये है छः सौ पच्चीस, छः दशमलव दो पाँच को हमने लिखा छः सौ पच्चीस बटा एक पर दो शून्य। तो इसे हम पच्चीस से काटेंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस बार में जाएगा और ये चार बार में। ये हमारा न्यूनतम रूप आ गया।